असलाम अलेकुम मैं हूँ मुशाहिद शर्फ फ्राम एमडी अपडेट्स इस वक्त जो है मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ पी एनस टब्लीव जो है नवी कालूनी जो है नवी सोसाइटी है गगर फाटक से आगे उसके हवाले से और इसकी रिसेंट प्राइसिस क्या चल से जो रोट्स वगेरा बने वहीं फैमिली के हिसाब से हर फैसिलिटी अवैलेबल है उसकूल जो है यहां पर है कॉलेज बीडिया बन गया है उसकी ओपनिंग होनी है और उसके बाद जो नए गर बने उसके हवाले से भी मैं अपडेट दूँगा आपको पूरी आप वीडि पूरा इनका एक अच्छा हाउसिंग प्लान है तब यह वाले जो घरें वह एक घरें यह दो सो चालिस गज़वाले जो हमारी लेफ साइड पे अगर इनकी प्राइस की बात की जाए इस टाइम रेंड के साब से तो रेंड चल ला है 25 से 30,000 रुपे 20,000 रुपे 20 से 25 तक का और इसके बाद इनकी जो से ल पारई रेंड और अगर इस तरफ की जाये बी के टेगरी की सामने आपको नजर आ रहा हूँका बूर्ड लगा हुए है इस time rent और all facilities जो है इसमें अवेलेबल है एजूकेशन और होस्पीटल बगएर सारा सिस्टम यहां पर माहूल अच्छा है फैंबली इन्वारिमेंट है अब देख सकते हैं कितनी पर शुकून सोसाइटी है और इनकी अगर बात की जाए पर खरीद फरोखत के लिए तो 75 से 80 इसका जो है वो रेट चल रहा है इसल परचेस का बाकी ट्रांसफर के हवाले से जो लोग पूछना चाह रहे थे मुझसे ट्रांसफर अभी इसका जो है वो खुला नहीं है ट्रांस हो सकता है इनको कीज मिल जाए एंद के बाद तो आप यह सकते हैं इसके तो तकरीबन रिट चल रहा है रेंड के साब्से बारा और 55-60 उनका rate है ये देखें इनका proper drainage system में पूरा पानी का जो निकाल का system है वो सारा बैतरीन है सामने जो है वो 180 गस के घर बने हुए इधर जो है वो बागी construction हो रही है almost ये इसकी side है जो मैं आपको visit कर वा रहा हूँ पूरे सारे घर लाइनों से उधर जो है गरों के काफी color भी हो चुके है तो इस सरफ से मैं आपको लेकर चलता हूँ इन में जो है अभी का जो काम चल रहा है वो इनकी office वगरा बन रही है और सामने इनकी payment या वगरा चीज़ें जो है वो लगी हुई है जिनका काम बड़ी तयजी से जा रही है अब अगर इस scheme के हमाले से बात की जाए environment के इसाब से और कितनी बड़ी scheme है या कितने गर अभी जो दूसरे गर बन रहे है वो हजार गर न्यू गर जो है वो उनको बनने है और यहाँ पर जो काफी गर है उनको लोगों को कीज मिलनी है वो possibility है ईद के बाद जो हमें information मिली है और बाकी sale purchase के हिसाब से जो rent के हिसाब से लोग रहना चाहरे हैं वो रपता कर सकते हैं बहुत बैतरीन society है गार फटक से आगे थोड़ा सा जो है इसका तीन किलोमेटर के फासले पे यह society है और बहुत ही प्यारा environment है commercial के हिसाब से हर चीज की facility यहाँ पे मुझूद है प्लेग्राउंड्स हैं फैमली पारक हैं आपको मैं फैमली पारक और प्लेग्राउंड्स पर दिखाता हूं आगे चल के यह सारे जो गरें यह तैयार गरें 180 गर्स के यह इस टाइम जो है फार्मूलाज हैं जो अवैलेबिल हैं चाबी वकीज देने के लिए अब वो जो उनका प्रोसेस है उसके प्रोसेस के हिसाब से उनको चाबी जो है वो दी जाएगी इनकी जो है कुछ शॉप्स वगिरा लें और अघर हम जाते हैं यह सामने ही आप देख सकते हैं वह कॉलेज बना भाए जिसकी बिल्डिंग अल्मुस्त तयार हो रही है तो उसके बाद यह इसका जो रोड है वह i billion हो रही है आपल देख सकते हैं इसका बीरेज की बैने आपको क्रीद दी थी तो बिर गीज 9 masa ile isol जुड़ता है पूर्ट कासिम से तुझी मेरे विवर्स जैसे मैंने आपको बताया इस सरफ इनका जो है ग्राउंड बगे रहे हैं खेलने के साफ से और यह पूरा जो है फैमली और वाटर प्लांट है जो 24 हर चलता है आपके पास पानी इस टाइम जो गर्मी और यह फैमली है कि आगे जाके मैं अपको पूरी घर भी देखाऊंगा और सामने जलके जो है वह मयम्मेंगेट दिखाता हूँ मैं आपको यह जो है इसका मैंड बना हुए है जिसका व्यूच है इसका मैंडमेट है जो है मैं व्याहरे इससे घर बने जो है